दिस इस ग्यालेक्सी न्यूज आउर लाइव सम्भई धानिक निकाय का एक जना प्रमुख आपनो माथ हत का कर्माचारी ले घूस खाय को सगर्ब बताउने गर्शन तियो पनी एस तो निकाय जसली सार्बजनिक कारेलेमा भई रहेका आर्थीक अनी मितता अउल्याउने जिम्मेबारी पायेको छ महालेखा परिक्षक टंकमडी सर्माले लेखा परिक्षक हरूले घूसली ने गरेको अविव्यक्ती समसदीय समितीमा रेकर्ड ने गरायेका छन सर्बजनिक निकाय का आर्थीक कारोबार लाई पार दर्स्तिर जबाफ देई बनावने जिम्मेबारी मा रहेको महालेखा परिक्षक ले आफने कारिया लाई मा भई रहेको बेथीती बारे खुलासा गरनों प्रस्तम्षनिया हो तरो अवा प्रस्त्त वोडच गोश खाने करब चारी बाती उने कारवाई गर्चन की ढाक्षोब गर्चन अवा यस अभिवक्तिला लियर और उनिकायले सान्वेन गर्चन की गर्देनांदा नमस्कार योहो गैलक्सी नीज आउर अबर हेडलाइन्स राजनिती मां फेरी साना दोल को बीगबीगी बढ़ने संकेत एकी करोण को द्वी बर्चन नपुग दे जोसपाद दोस्ट उपतक फूड को संगार मां देजार चोहत्तर को चुनाबले जुटाएं का दोल पनी धमाधम बिभाजे सिडियोर नैदीस पाटे घुस्खाने माहलेखा का कर्मचारी को बीवरण सार्वजिनेक गरन सामसुदर को माग भंचन माहलेखा परिक्षेक को बिक्तिमा समसदलेने चानबीन गरनु पर साओ पासुपत चैत्र को पार्किंग ठेका माँ चौलखिल कूश्मा चैतर लाख बुजायर साथ करूड उठावने दाव प्राधिकरनडे भारत लाए बिजूली बेचर एक महिना माँ कमायो पौने दुई अर्भा भारतिये उर्जाय एक्सेंज मार्केट माँ सत्र करूड बयासी लाक युनिट बिक्री गाभारत मा एक पटत्मात्र प्रयोग हुने प्लास्टिक का सामग्री मा प्रतिवन्द उलंगन गर्ने माथी पांच बर्स समग कईद साजाए हुने 2023 तर्मा राजनितिक दल समंदी अईनली राष्टिये दलको मान्नेता पाउना प्रतिनी दी सबास्वदस्य निर्भाचर्मा प्रतक्से तर्फ एक्सेट जितनू पर्नी रसमानु पातिक तर्फ कम्तीमा तीन प्रतिसत मत लियावनू पर्नी बेवस्था गर्यों ये सखाल को सिमाले धेरे दलहरू ले मान्नेताने नपाउनी अवस्था आये पची 2024 को निर्भाचन अगी दलहरू मा एकता को लहर नहीं चलियो तर्फ त्यो एकता पांच बर्स पनी टिक न मुश्किल भाएको सा तेदी खेर एकी क्रिद भाएका दलहरू अरको चुना आउदेई फूटने र नया दल खोलने लहर चलियो चुना पची एक भाएका दल पनी एक साथ बस्ण नसक्ने भाएका शन उपेंडर यादब नेत्रित को जनता समाजबादी पाटी जसपा दोस्त्र पटक फुटको डील माँचा पाटी अदक्चे यादबर संगी परिशद अदक्चे बाबुरा मट्राई आ आफनो पक्षियमा बहमा जुटाउने कसरत माँचन एक बर्ष अगी मात्र एही पाटी बाट अलगीएको समभा महंतर ठाकुर को नेत्रितमा लोकतांत्रिक समाजबादी पाटी बनावन पुगे को थियो 2004 को संग्षदिये निर्वाचनमा इतिनै समभा अलग अलग पाटी का रुपमा परिश परदामा थियो चुनाब पची उपेंद्र यादप महंतर ठाकुर रबाभुराम भट्राई एकई ठाउमा उभिये पची 25 सामससाइड देशकाई चौत ठुलो सक्ती बनेको थियो मुलुकाई राजनाइतिक इस्तायतोर संब्रिद्धिको नारादियर अगिलो संग्षदिये चुनाब को मुखईमा यसका ठुला दुई बाम सक्ती एमालेर माववादी एक ठाउमा उभिये का थि संगय मिलेर चुनाब लडेका उनियरू चुनाब पची एकाई पाटी पनी भई तरत्यो एकिकरिये दल नेकपा अहिले चार टुग्रामा बिवाजित छ पुस्पकमाल दाहालको नेत्रितमा साबिक का माववादी नेता हरू पुराने नामा संगठित छन पुर्व माववादी का कहिनेता एमाले माई छन बामदिप गवतमलाई समेट गणना गरने होबने एमाले तीन टुग्रामा बिवाजित भई को देखिन छ एमाले का 1-1 सामसात मादी तैही जनाली एर मादम नेपाली नेकप एककरे समाजबादी गठन गरे र कांग्रेस नेत्रित को गठबंदन मा इस्चेदार बनाए तेस्ते रापर पार बिवेक्षिल साजा पनी एही बीज मा छिन भिन्नवाएका छन इसलिए चुनाप मां भागली ने दल को संक्या फेरी बढ़ने देखिये को छ जले गर्दा खेरी पार्टी एक पचि अर्को करदे टुकरीने साना-साना माँ विभाजित है रात थिव विभाजित पार्टी ले और चुनापका भ्याला मुरचा बंदी गर्दे अरका समाट्रा शीन देखी खोजी हिनने, और खोजने लेपिन तेस्टे तेस्टे इसाना तीना खोजे रागाणी बढ़नु परने, जुन देखीन देशा त्यो राम रूल अचे नुए। अब मुलुक बिस्तारै अमेरिका मा जास्ताई दुईदाली बिस्तातीर उन्मुको नेर इरिशंको संग्षद मा ससाना दल को चल्खेल अंते हुने बिस्ते शन गरियेको थियो। तोर अहीले फेरी टुट-फुट को स्ट्रिंखाला चलदा, फेरी साना दल को जग-जगी बढ़ना सकने देखियेको छा। सम्मिधान जारी हुनु अगी सम्मा साना दल को जग-जगी बढ़ना समानुपातिक मत संकलन गरी एकाथ सीट भायपनी सत्ता कालागी मुल्मुलाई गर्ने बिकिर्ती हदै सम्मा मौलायको थियो। सम्मा मौलाई गर्ने खुकुलो बिवस्ता साइट अध्यादेस जारी गर्ने और को बिकिर्त खेल सुरू गरी एको छा। में स्रित निर्वाचन पढ़ाली भायको हाम्रुज अस्तो देसमा दल संक्या जथी बढ़दै जान्चा। यती नहीं युटेई दल्ले बहुमत पाउनी सम्मावना कोम हुन्चा। देरे पसी मात्र वेत खुले हो। तरा बाबुराम भट्राईको नाम बने देरे नेपाले को दिमाग बातियो। उने पछल पटक जोडियो को जनता संबाज बादी पाठी बाठ अलग गिने तरखर माज़ान। कार बनायो। त्यू सरकार मा भट्राई अर्थ मंत्री थिये। तेती खेरा गरे का काम का कारण भट्राई अहिली पनी सम्झीने नाम हुन। देजार अर्शठी साउन मा मावबादी अध्यक्षय पुस्प कमल दाहल बिरुद्ध दोबी घाट गठबंदन भयो। दोबी घाट भेला का सुत्राधार थिये मोहन बईद्य। पार्टी भित्र जनविद्रोहा को वकालत गरिरे का बईद्यको पक्षय मा उभिन पुगे का थिये सांतिपुण राजनिती कार्य दिशा का पक्षय पाति भटराई। उनी बईद्यको कितामा उभिनुको पसाडिये प्रधान मंत्री बनने बाटो खलनु थियो। भटराई नभन्दै प्रधान मंत्री बने। प्रधान मंत्री का रूपमा खासगरी सड़क बिस्तार का लागी उनको नाम समझीने गरिन्षा। 2079 असार मा बईद्यको समुह मावबादी बाट अलग भयो। भटराई बईद्यत्विर लागे नन। तर उनी मावबादी मा पनी रही रहन सके नन। पार्टी अध्यक्षिया दहाल को बेवार कार्य सैली बाट आजीत भय। त्यों कार्य सैली को बिरोद गरेर दहाल लाई बिस्तापन गरन नसकने देखे पसे भटराईली द्वेजाद त्री हात्तर जेठ तीस गते नया सक्ती गठन गरे। त्यती बेला उनले मावबादी आंदोलन को उपलब्दी स्वरुप गनतंत्र संगियतार धर्म निरपेक्षेता सहित को नया समिदान बने को र अवको निकास आर्थिक बिकास भयको उदगोवस गरे। त्यो पार्टी मा मावबादी छोड़ेर धेरे नेता आये। पार्टी बाहिर रहेका हरूले पनी भटर आयलाई साथ दिये। तर उनले नया सक्ति लाई गती दिन सके नन। मावबादी बाट आये का धेरे जसो कुतै फर्किये। अरू पनी हेडे। निके कमजोर बनेपची भटर आये आफनो निरवाचन छेत्रमा जितन कलागे अरू को सहयोग चाईनी अवस्ताम अपगे। 2074 को चुनाब अगे शुरूमा उनले एमालेरा मावबादी संगा गठबंदन को निड़या लिये। तर अंतीम समय मा कांग्रेस को सहयोग मा चुनाब जिते। उनको पार्टी बाट अरू कसेले निरवाचन जितन सकेना। पार्टी का एकला सामसद भटर आये ले 2032-30 गते उपेंद्र यादप नेत्रितोको संगीय समाजबादी फूरम संग एक अता गरे। तर भटराई अहिले यादप संग सगे रहन नसकने निसकर्षमा पुगे काशन। येसे बीच नेपाल का राजनितिक पार्टी पार्टी गुट को बंधक रफुट को समस्या बाटा किना गुजरीन चन रदल हरू कमजोर बंदा के असर पड़ छा भनेरा राजनितिक बिसलेशक राजेस्का उतमलाई सुदेगाचाू। येल्लाई चाहिए तौलापार रशत्तामा माथी जाऊ बनने इगो नहीं मुख्यरू बाट स्तापित भार्बु लेखिएचाू। इसले गर्दा खेरी मलाईक्य लाग्चा बन्दा खेरी राजनितिक दल हरू मा चाहिए वड़ा बीचाहर को शंकट छा देश प्रती इमांदारी को शंकट छा राजनितिक दल का नेतार मा प्रस्टरूपली देखिए को चाहिए। अफ्रेश आप मा कम्निस्त हुं बहने रधा रधा है। विकल्स्चा देखिए विशनितिक द्रती ना चाहिए व्यों को शिद्धान्ता सपशा वारू में परिचालन गर्दैने रधा को त्या ही ईस्धान्ता अनुरूप्प लिए प्रइश को शितीने प्रती प्रयाश कर मैं आप आधा मैं देखि रहाछां कि मत cay अजल Nicholas का नितरु माती राजनेतिक डल अरं माती आम नेपाली जन्तारू प्रस्नगरी रहें अजलEh जन्तान्ता लागी राभी राखें वक्तान्ग राजनेतिक डल तूर थार वॅ क्यरं अज़त्ग नेटरु सेपथ से'll भाइदा त प्रदिनितों तो गर्ण साखे का चाहिनान बान्ने कुर आमा मा धुका छुएस मा मला कुने इसांका चाहिन। राजनितिक दल सहजे विवाजन गर्नन नमिलने गरी संबिधान र कानुन मा कठोर बेवस्ता गर्नु का पचारी बिगत को हामरो तीतो अनुभव को प्रिष्ट भुमी थियो। तो तीतो बिगत न दोहरियोस रमुलुक स्थाई तोर संब्रितिक मार्गमा अगी बढ़न सकोस भनने त्यो आसामा गये का पाजबर सले तुसारा पाद गरी दियो। फेरी वही चक्र व्यूमा ता हामी प्रविस गर्दे छाईनों गंभीर चिंता को विसे बने को साब। जिवाडू हईजा जाड़ा पकला आउं टाइफाइड लगायत पानी जन्ने रोग लागन सक्सा। अस्पताल मा जाड़ा पकला का बिरामी को चाप बढ़ दे गाये को सा। रोग फईलावने जिवाडू फिटी एकाले बिग्यहरूले उमालेरा मात्रा पानी प्यूना सुजाब दिये काचन। नेपाल बिद्धूत प्रादिकर्णले फारतलाई बिद्धूत बेचेर एक महिना मा एक अर्बा 72 करोड 30 लाक रुपिया कमा आयको सा। प्रादिकर्णले फारती उर्जा एक्सेंज मारकेट मां 17 करोड 81,91 यूनिट बिद्धूत बेचेर संपुन सुलक का कटाई एक अर्बा 72 करोड 30 लाक रुपिया कमा आयको हो। देश्मित्रा खपत गरी बड़ी फाय को बिद्धूत प्रादिकर्णले जेठ नौ देखी। वारती उर्जा एक्सेंज मारकेट मां बिक्री गर्दे आयको सा। प्रादिकर्णले उस्वत्मा प्रती उनिट 9 रुपिया 67 पैसा मां बिद्धूत बेचे को सा। प्रादिकर्णले यो आर्थिक वर्षा चैत समा 10 अर्व 11 करोड रुपियां को बिद्धूत आयात करी सके को सा। तिस एता को आयात को तथ्यांक सार्वजने करिये को साहिना। राष्ट्य सभाले 5 वर्टा विध्यक पारीद करे को छा। राष्ट्य सभाको आजबोस्ते को बईठक ले आर्थिक रर्वेर तथा जमानत 25 सम्षोदन विध्यक सुझाब बिना बहुमत ले पारीद करी प्रतिनेदी सभामा फिरता पठाय को छा। प्रमुख प्रतिपक्षी ने कपा एमाले का साम्षद ले भने बजेट निर्मार्ण मा अनदेग्रेत बेक्तिलाई सम्लगन गरायक विश्वाय मा चानबीन समीती गठन गर्णुपर ने माग संभोधन नभायको जनाए रा बईठक बहिसकार करे। आर्थिक र रेर तथा जमानत 25 सम्षोधन विधैक पारीत पची एमाले साम्षद हरु ले बईठक मा भाग लिये का थिये। प्रतिशत अनुदान दीने भनेपनी भुगतानी गरेको चाईना। भित्रको खर्च प्रणाली मा एक एक हिसाब गरी अन्यमीत ता अउल्याउने सम्भईधानेक निकाये हो महलेखा परिक्षक को कार्यालाई। तही कार्यालाईका कर्मचारी भ्रस्टाचा ढाक्षोप गर्न आफे घुस खान्छन मनेरा। परिक्षक ले नहीं बताई सके काशन। समसदे समिती समक्ष उनले गरेको खुलासालाई सामसद्हरूले कोसरी लिये काशन्त। यो प्रसंग निमेस्त बन जाड़े बाता। ये ती बेला तरंग पईदावाय कोसा। सर्माले गरेको उक्त खुलासा ग्यालेक्सी टेलेविजन ले सार्फजरूले कारे पसी मालेखा परिक्षक को कार्यले का कर्मचारी माथी चान्वीर गर्न परने आवाज समसद्हरूले उठाय काशन। राष्टोपती कारले देखी सर्वोच अदालत संगिय समसद सुरक्षे निकाय हुदै सबई सरकारी कारलेको लेखा परिक्षड गर्ने संबईधानिक निकाय महालेखा परिक्षक को कारले हो। तर तेही निकाय का प्रमुखले समसद को समिती मापुगेर आपना कर्मचारी हरूले लेखा परिछड का क्रम्मा घूस खाने गरेको खुलासा गरी दिये। सरकारी ये बम सार्वजनिक आमदानी र खर्चको हिसाब माँ भाय का गर्डबडी अउल्यावने संबईधानिक निकाय का प्रमुखले योहत सम्मा खुलासा गरी सके पछी सम्षड र राजिय का अरू निकाय चुप लागेर बसना नोमिलने साम्षड हरू को टिप पड़ प्रमुख प्रतिपक्षी एमालेले घूस खाने कर्मचारी हरू को बीवरन ने सार्वजनिक गर्ना माग गरेकुछा का अरलिय का अरूमिलने साम्षड ले शर्वजनिक गर्ना परू परौ, शरकार का बविविनन्निकाए, मत्राला येमा पढ़ान। परौ, तैसना अनिमिता बहिरा आशा बर्ने कोड़ू कुछ इस Esther Member कतिपए साम्षद ले सर्माकु अविव्यक्ति लालिये र सम्षद सम्षदीय समिती र अक्तियार ले चान्बीन गर्णुपर ने भने का छन भने केहिले घुस मा लिप्त कर्मचारी सामु महालेखा परी चक्के निरिहाता देखियेको र येसले संस्थालाईने कमजोर बनायेको टिपपड़ी गरेका छन अवे बन्दा पोईला था चान्बीन अब मालेखा परी चक्माति ने उनन परो अनि वहाँ बड़ी इन्फर्मेशन आखो हो वाले बनना पर यो यो और ने गुछ खाका छन रतेस पा सी कारवाई गरन शक्न हुन्च, वाले त्युल्लोगायत का कर्मचारी एवरे यह जिसलीची गुष्खाक वौाला थाचा उसलार तुरूंते कारवाई गरन पर्च त्योँ बयो बन देखी वाले हो थापाओनु बयो संगषद लाइबन बन बन बयो कारवाई बन ब सम्षद र सम्षद या सम्मितिमा राख्य का विसे रेकर्ड मा हुंचन। अनिय मीतता हेरने निकाय का प्रमुकले आफने कर्मचारीले घुस खांचन भनेर सम्मितिमा खुलासा गरी सके पची येसमा थप खोजबीन गरीन छा की पानिको फोका जहीं तेसे हराउं छा। त्यो भनी फेरने पर्छा। क्यामिरामा संजे घुमिरे का सात्मा स्ट्रेजन घुमिरे गैलेक्सिफो के कटमंडो। यसे बीचामिले राष्ट्रिय सबाका प्रुबसादस्या एबम कानुट बेद राम नायरेन बिडारीला इसो देगा साूं। मालेखा परिक्षक लेने आफु मातत का कर्मचारीले सीडियो रन्राइदिस बाट समेत घुश खाने गरेको खुलासा गरे पसे समसद्रा राज्यका अरुनिकायले की गरनों परचा। कि अधाले सत्य बन्नु भाँचा यती बोल दीनी मालेखा परिछयक परी पाउनला गार रहा है। बुजन परोकियत वने मालेखा परिछयक भनेको चेकि और घुश खाने सीखावनी अध्डा अरु मध्ध्डी परचा। तियो अट्डा काम थे तिमने यो काज दाखया, मिलेना घुष्खानी में काज़ एसरी चाहे राखा, बनेरा उले प्रसिछण गर दिलिए। उन्हेर को प्रमुख कारिया नहीं ते है। हैं तो भुही चाहलो एठाय मादर होँ दे है, मालेखा परिछेका यो अधाय राख़ागानी होँ नहीं तो अधालत माँ आख़ागानी मानी दिभक तकाना नहीं तो दाय उधायमाँ भुहीचाहलो जस्ताई हो भ्रष्टाचा आरवने। अब एक हाई न आभाई न बढने पोकस्ते हो शंचट को भुमिगार किये अनि माल्याखापरिचे को भुमिगार क्ये होुआ उना पर चाहिए निघर जो खोनाने हो इन अखतियारल बंदे न होजना हुआ चानमा ये लिकेशन गरने चान्मिन कर लिए नेतृट वो ने तरीत वो नेपाल सारकार्डाने ghen आहत्यारो सहब कुछनी कहत्यारी बिद्ध कार बाहुनी ऑफ चत्त काद्व कारों पर्नै कि शॉतर नेन अगतार नेन नका खथनी करना भाई शाजें सेना लाय अख्तियार ले यर्दाइन, अधालत ले अख्तियार ले यर्दाइन, सम्मय दानिक अंग का प्रम करना अख्तियार ले यर्दाइन, पताधिकारी ले लाय यर्दाइन, ते सुवावनाले योग कानून परिमार्देन गर्ण पर्रिवो राजिका जिम्बेबार प्रदाधिकारी ले सारभम समसत को समिती समक्ष गंभीर खुलासा गारे पसे आनन्दले सुने रा बसने छूट अवा कसेलाई छाईना सामसदरुले सलाई गंभीरता का साथ ले प्रणाले भित्रका खराभी सतामले आउनु पर्छा रब्रस्टाचार बिरुद्ध गंभीर कदम चालनु पर्छा अब के निउस संचेप मा रास्टपती बिद्धादेवी भंडारी ले कानुनी सासन स्थापना का लागे कानुनी सिक्षा प्रमोक आदार फायकाले विश्टो बिद्धाले को भुमिका महत्तोपण होने बता आयके चन रास्टपती भंडारी ले आजा नेपाल लोग कैंपस को और सच्थेओं इस्थापना देवस का अपसरमा आयोजित समारों मा कानुन पारना गराउना विश्टो बिद्धाले का प्राध्यपक रबिद्धार्थिले भुमिका निरवहा गर्णु परने बतायके होन उनले संबेदानिक एबं कानुनी अभ्यास का क्रमा देखीने बीचलनमा कानुन का प्राध्यपक पकले संबद्ध निकायलाई खवरदारी गर्णु परनेमा जूर दीन कारिकम मा कारे बहाग प्रधान नियादिस दिपक कुमार कार केले नैक छेत्रमा बेकरिती रहे को स्विकार गर्दे नैए पालिका को सुद्धी करण का लागे सवे को साथ चाईने बताये राष्ट्य युजना आयोग का उपादक्से बिश्चो पवडेले यो आर्थिक बर्षा बड़ेमा 60 प्रतिसद मात्रे बिकास बजेट खर्च होने अनुमान करे का सन आयोग का उपादक्से पवडेले आजा कटफंडों मा आयोजीत एक कारिकमा बिकास बजेट खर्च गर्णा नौसकनू सरकारले सदे को समस्याफ़ाये को बताये उनले भणेजस्तो बिकास खर्च साथी प्रतिसद नाग्न नसके भुकम्प रा कोवीर को समस्यालाय चाडने हो भने यो पछलो एक दसके सविवन्दा खराब अबस्ता होने चा सरकारले बिकास बजेट शुक्रवार समस्यालीस प्रतिसद मात्रे खर्च गरे को सा आर्थिक बर्षा सकीन फने अब दुई साता मात्र बांके चा साता को अंतीम दिन सेर बजार परिशुचक नव अंकले घर्टे को सा कारोबार सुरुभाय को आदा खंटामा उतार चड़ाब पूर्णक का बीच बड़े रा दुई हजार तिरपन अंकमा पुगे को नेफ से अंतीम मा दुई हजार अटाइस तस्मलाप आठ अंक कायम भय लगातार तीन दीन बड़े को नेफ से आज घर्टे को हो व्यापार बित्त रर लगु बित्त बाय का बाकी 10 समुहले नेफ से घर्टा आयका होन विकास बैंक समुहका सुचक सबे भंदा धेरे घर्टे को सा आज एक से 26 कमपनी का लगानी करताले गुमाय का संफने 62 कमपनी को नोनी जिल्ला मा पोहिरो मा पुरियेर 14 जना को म्रत्य भाय कोछा एक निर्वाणा धिन रेल्वे साइड को भगना वश्रिस्त मा पुरियेर 14 जना को म्रत्य भाय को हो पहिरो मा थुप्रे जना फोसे को आशंका गरिये कुछा, भगना वस्रीस्त बात 23 जनालाई निकालिये कुछा, स्थानिय, स्थेना, रेल्वे कर्मचारी र श्रमिक सहीत साथी जना कुम्रत्य भाय को हुना शकने प्रहरी को अनुमान छा इसवीच प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधीले मुख्य मंत्री अइन बिरेन सिंग संग, पोहिरो को अवस्था बारी बुजी, केंद्र सरकार ले आवश्यक सहयोगरने आश्वाशन दिये का शन। हंकंग मां पुर्व प्रहरी प्रमुख जोन ली ले प्रमुख कारेकारी को रूप मां सपत लिये काशन। सी जिन फिंग ही जो हंकंग पुके का थी। चीन फिंग ले हंकंग मां चीनिया साशन को बचाओ गरे काशन। पादन गरने अकेडेमी समेतर भाहिको सोग क्लाब मां अधि कांग सा भारतियर पाकिस्तानी मुल्का खिलारी शन। येस पची नेपाल ले क्यानडा को रास्टिया टोली संग दुयोटा एक दिवश्या खेल खेलने शा। पोश्रुपती छेत्र विश्वके हिंदुहर को आस्था को केंद्र हो। नेपाल रभारत बात दैनीक ठूलो शंख्या का भक्तजन आई पोक्षन। ती भक्तजन ले बोकेराओने बश्र अरुगाडी को पार्किंग शुलका का नाम मा पसुपती छेत्र विकास कोस्ट ठेकेदार मिले र कोसरी खुले आम ठोगी गरी देश। यो प्रसंग श्मर्ती मलबाट। बाहीर गयर मासिक 15 लाख रुपया भन्दा बड़ी र कम असुले र ठगी रहेको शुछ। उसलाइ एसे गरी ठग न दी रहनी हो भने दोई बरसे सम्झावताको अबदीमा उसले साडे 3 करोन रुपया भन्दा बड़ी अतिर्युक्त असुल गरने शुछ। उसको कुलाम दानी भने साथ करोन पूगने शुछ। तो की एको यो ब्यानर मा बने उल्लेखित मुल्या सुची हामी देखना पाउदैनाओ। यहां पार्किंग सुलक उठाउने कमपनी हो तत्तो इन्वेस्टमेंट एन्ड सर्विस प्राली। येसका संचालकुन प्रमोत्स्रेस्ट। गता असोत चारगते पस्पती छेत्र विकास कुषले एस कमपनी संगा कर बाहेक मासित 3,19,000 रुपईया लिने गरी ठेका दियेको थियो। समझवतामा कस्ता गाड़ी पार्किंग गर्दा कती सुलक लिने भन्ने पनी इस पस्ट उल्लेक गरी एकोछा। समझवतामा दुईपांगरे स्वारी को 10, कार, जीप, र भ्यान को 25, ट्रक, मिनी ट्रक को 100, र बस को पार्किंग सुलक 200 रुपईया लिना पाउने उल्लेक सा। तरा यहां मोटर साइकल मा तोके बंदा दोबबर अर्थाथ 20 रुपईया उठाई रेकोछा। यहर्नूस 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 रिशन हजर में जगडा गर्शा नि ब्याकार मा तोके बंदा पांचे दियो सा क्यालो। सुलक लाग सा। 5 सिर्भ्या हजर। 7 बजी देखे आडवेशं मा को। छेकेदार ले चापेको रसिदमा पनी बस को सुलक रुपईया उल्लेक सा। ठेकेदार पच्छेले दुइठाउं मा कर्मचारी राखेर सुलक उठाउने ठाउं बनायेको छा। सम्जोताको प्रतीर रसितको अंका इस पष्ट फरक देखी सकता पनी ठेकेदार पच्छेले बनी प्रतेक बस बाटर 200 रुपईया बंदा बड़ी नल्येको बनी जुटु दावी गर्ना बनी छाड़ेको छाईना। नहिए यहाँ को इस्टाक को अनुदो अंचर्णा अजुरों। अजुरों वाते पिशाली लीन फानले नंजा तम्याँ दे यो गाडेको ? मखना पच्छेल अजुरों। भकष्पईया का 20 अजुरों। को लो को ? त्छेलों। यो 250 मिता ? अजुरों। कोशले 5 बर्षक लागी पार्किंग ठेका दिये पनी, सम्झावता सक्किये पची पून तीन बर्ष थपना सकिन ठाउं राखे कुछा तर सम्झोताम उल्लेखित दर बंदा बड़ी रकम खुलम खुला उठाई रहंदा कोशले नतेखे जस्ते गरी रहेकुछा सार्वजनिक सुचाना छोपेरा तेस बिपरित रसिदनाई छापेरा खुलम खुला डेर साई प्रतिशत बंदा बड़ी रकम असुल्डा पनी कोशका पदाधिकारी बने अहिले सम्म एस्तो गुनास ना आयेको अनुठो जबाह फरकम शन पर्तेशन बेटिएगो शाइना एदधे पी अब कारले समय बंदा बाहेक अब त्योत 24 गंटा चल चाल रातिको समय मा तेस्तो उनसक्षा पसबती ना तर्शन का लागी नेपाल तथा भारत का बक्ताजन बोकेरा बस मात्रे दैनिक कमती मा डेर सयाँशन एस हिसाबले ठेकेदार कमपनी ले बस पाट मात्रे मासिक साडे 22 लाक रुपाया पार्किंग सुल्क उठाउशन साडे 23 लाक रुपाया उसले समझावता बाहिरा गयरा उठाई रहेको छा एसते साना कार, जीप र भ्यानरू, एक सहरा मोटरसाइकल कमती मां 500 उठाले सुल्क तीरे रा पार्किंग गरने यहीं का कर्मचारी बताउशन साना सबारी बाता मात्रई 3 लाक रंदा बड़ी मासिक उठाउने गरेको देखींचा यो सबै जोड़दा उसको मासिक आमदानी 25 लाक रंदा माथी हुँँचा जबकी समझावता अनसार कोसला दिनू परे रकम मोटरसाइकल बाताई उठाई रहेको छा महिना को 25 लाक माथी ठेकेदार ले कमाऊना दिने तरा कोसको खाता मा जम्मा 3 लाक उननाई सजार मात्रे बजाये पोगने समझावता गरने पधाधिकारी को नियत खोटपूना देखींचा पसपती मा दर्शन गरना आउने भक्ताजन बात्रा तोके वंदा एत्ती ठूल बड़ी पार्किंग सुल्क लिही रहादा कोसका पधाधिकारी माउन हुनुले कताई उन्हेरुको पनी मिले मतोता चाहिना आसंकाता उपजिन छाने क्यामरा मा रिके सिंका साथ मा मिलन बड़ा थोकी ग्यालाची फोके काट मांड़ू आपने अनुवाई माथ ही बलतकार गरेक अब्योग लागे का सिद्ध बाबा भनेने क्रिश्ण बादुर गेरी बिरुद्ध को मुद्धा थप गिजुलिये कोशा बिराटनगर उच्छ अदालत ले सुन्चरी जिल्ला अदालत को फैसला तुरुटी पूर भने पनी फेरी सुरुबाटाई हेरने जिल्लामा पठाई दिये कोशा आफुका आईस्ताकेको मुद्धामा आफई फैसला गर्ना सकने उदा हुँदै उच्छ अदालत का नायदिसले फेरी सुरुबाटाई सुन्वाई गर्ना जिल्लामा कीन पठाई इसले नायदिसको कारे सेमता माथेता प्रस्ना उठाई केशा पिरितले पनी ततकाल पाउनो पने नायमा जन बिलंबाउने बायकोशा कालिन जिल्ला नायदिस अर्जुन कोईरलाले सरकारी ओकिल को बहसनाई नसुनि एक तर्फी रूपमा गिरिलाई दोहेजार सततर मंग्सिर 22 गत्ते सफाई दिने भैशला गरेका थिए तेस बिरुदा सरकारी ओकिल दोहेजार सततर फागुन मा उच्चा मा पुनरा बेदन गर्न पुगेका थिए जिल्ला बाट प्रमान को राम्ररी परिक्षेंद्रा मुल्यांकन न भायको प्रतिबादी तर्फका साक्सिलाई बगपत्र का लागी पुन अबसर न दियेको प्रतिबादी का कानून बेवसाईलाई जिरह गर्न न दियेको सारेरी परिक्षें गर्ने चिकित सको पने बगपत्र न गराएको प्रमान भुजने काम नहीं न सकी गरेको फैशला कानुन सम्मत न भायको रा फैशला गर्न जिल्ला नैदी स्क्वेराला हाता रियेको उच्चा को फैशला माउलेक्षा साथे जिल्लाले था प्रमान भुजना पनी भनेको छा साथे जिल्ला अदालात का ततकाली नियादी स्क्वेरालाले महिलाले नाई भेटका लागी अनुनायक गरेको बेटमा मुहित भाई शरीर समर्पन गरेको रा सहमतिमाई करणी पहायकाले बरतकार भन्डन नमिलने तरक गरेका थिये 2006 तर पूस दसमा जिल्ला अदालात प्रविश करेको इयो मुद्दा उच्चाको निर्णाय पसी गुमी फिरी फेरी जिल्लामाई पुगेको छा रा फेरी सुरु देखिने सुन्वाई गर्नु परने भाईको छा एसले एकातीरा पिन्डितले ततकाल पाउनु परने नियायमा जहन बिलंब भाईको छा बने अरकोतीरा उच्चाका नियाय दिशले आफाई कीना फैशाला गर्यनान भन्ने प्रस्नाव ठेको छा सामनेत देवानी मुद्धामा मेल मिला पोहा ससाना प्रमान भुजने प्रक्रिया का लागी सुरु आदालतमाई मुद्धा फरकाई दीने चलन भाई पने फाउजदारी मुद्धालाई एसरी फरकाई दैना साथाई उच्च अधालतलै पने जिल्ला सरहनै प्रमाण बुझने अधिकार हुन्छा तेसाईली जिल्ला ले नपुर्यायको रित उच्च अले पुर्यायरा फैसला गर्ना सक्षा तर देड़ बर्शा अल्मलायरा फेरी जिल्लामाई फरकाई दिन्दा 1922 जोसीर गुप्ता को भूमिकामा प्रस्ना उठेको छा जिल्ला अदलत को फैशला गलत हो बनने जान्दा जान्दाई फेरी जिल्ला माई पठाई दिने उच्चा अदलत को फैशला आले यो मुद्दा जण गिजो लिये को छा आपनो विबेकी ये अधिकार प्रएग गरी मुद्दा किनारा गर्नु पर्णेमा उच्चा का नियाईदीस पन्चिना खोजे का होन बने एसले उनिहरुमाई कारे छिमाताको अभाब दर्शाँ छा मोरंग बाट राजु पोडेल रसुन्शरी बाट प्रकास्तिमल सिना का साथ बासु खड़का गैलेक्सी फोके कट्वन्डाउं बर्शायामा हरेक बर्शा सब्तकोसी नदिले खेती योग्ये जमीन कटान गर्शा नदिया आसपास बसबास करने स्तानियाको उठी बास नहीं लागने गर्शा तर येस्तो संख्या पनी छा जब कोसीमा बाड़ी आउंचा उनिहरुको आमदानीको स्रोद खुल्छा नदिले पाहर का बिविन्न ठाउबात बगार ले आएको काट का मुढा बिक्री गरेर उनिहरु बर्शा भरी का लागी आर्थिक जोहो गर्ने गर्शन। उनिहरुले दावरा बेचेर दैनिक दुहजार देखी दस हजार सम्बा आमदानी गर्ने गर्शन। निकालने गर्शन। जो काठ हो यो जुन भाता हो यह वड़ा फ़लाम को रडशा शान रडशा जोची तोल तीर जस्ते आने पाची तो काठ मा लाग्शार यो काठी जब यह लाए बचे दो निस्किन छा इसके मादेले मातर यो निकालने ओ दुठाला जारना पक्रेवानी तो बारस भायाल चा जाशरी आप बियाने देखी शुरु देखी पक्रेवानी तो पंडर से शोला से टेका भायाल चा ना तन पांचे शासे माता ते हामरो नेंटन भायाल चान। बीगरी ये हुंचा ये इकिन आमों तुमारो ने वाह दिखी शोला जामारो नेकिन अइनचा झाला ने दो पुली हुंचा ना ते हमाठी बाधि जारे इंडिया तेनी उतावरा दल चाबला मून तेल सपरे बोके रह थाए बाधिया क्शिएरव डिस्कंट मेपने टवानेना लोलक। खैवेशा रिप नंखिर ही या नेनल्य skins Color कर नेम्देशे घुनि मैस श्यों की अपरीगी। त़ में निगालृत नियो है, यह थीक श्रुत है, यह यह थैसे काकाउँ whindbas..? मंजाते हविकों? मैंजाते हुन है, कि एक महीन तृकहं निगालृत मेर increases? यह थैसे होंदें नि पर लोडहे है, यह थैसे होदी है कि आज महीने हुने है, कि पानने हो फोनिक खोने है काम गरेको दिखाने पाला У्ह ज़न में देखी करी रहा रहा जो जनमे रोड़के को ना ने परी न पने टेती ने सक्चु। दूंगा पनी चलो न पने टेती ने सक्चु। मा जी नुँँ हूं हम इभ भु पने पनी। पानी के बाद बढ़ू मारा बाइर दीफ़ को अला हुँछानी, तो भाला दे को खिला जत्तो भीशानी अचानी? तेस्ता हुँदे ना, हमले, यह ता कोछी बाइरेज मा तेस्तो पानी जती चुगे आउस यह कोछी बाइरेज मा फरक पर देना तो दॉर के उँगा आउसूड़ पानी, यह ता कोछी बाइरेज मा निकाल है, सब्सक्राइब गज्रेए नहां सब्सक्राइब हो तब ऑगरा लाए अज्ची परिकर उन गोडों भिट्रिकर अबने को ते बाइगा श्रद गार्द अन्य हर लइ ट्निमयनां गर्यक अंदे बटनी कामले पर शनिक खाना फुरेकर शॉग तेमिसी ना गैल शी वर के बिद्धुतियो पूल प्रेवक को विसला ले रहे केई समय अगी ठुलो विवाद भयो बिद्धुत प्राधिकरण ले पूल भाडा उठाव दाकेता गरे पसे इंट्रेट सेवा प्रतायक कमपनी ले सिवा बंद गरने धम की दिए तिसमसी प्रादिकरण पहशी अटियो प्रादिकरण ले दूर संचार प्रुबादार कंपणी को लाइसेंस मा चासो दिये को हुँ प्रादिकरण को बिदूत्य पोल प्रयक्गरे बापत दूर संचार तथा इंटरनेट सेवाप्रदायक कंपणी हरले तीरुपने भारा लेयर चलरेको विवादले निकास पाउनी भायकोशा कारीकारी निदेशक पुल्मान गिसिंगले प्रादिकरण ले प्रुबादार बनाऊदा इंटरनेट सेवाप्रदायक लाई भारा दिने उद्धेशे नुरा खियेको बन्दै सरकार ले लाइसेंस खुलाए दुरसंचार पुर्बादार कमपणी को लाईसेंस निना प्रादिकरण तोयार छा भनेका छन दुरसंचार पुर्बादार निर्मार को बाट खुलने छा दुरसंचार पुर्बादार नभाईकेले सेवाप्रदायक ले बिदूतियो पुल प्रयक गर्दे आयकासन पुल प्रयक बापत भाडा नतिरे पछे प्रादिकरण ले सेवाप्रदायक को तार ने काट्यो प्रादिकरण र इंट्रनेट सिवाप्रदायक कम्पणी बीच 2015 भदो पच्छी को पोल भारादर बारे विवाद चली रहेको छा। तेती बेला प्रादिकरण ले आठ कुना सम्मा भारा भडायको थियो। सिवाप्रदायक ले बिरुद गर्दै भारा तिरेनन। 2006 मंग्षिर मा संचार तथा सुचना प्रविदी मंत्रालाय र उर्जा मंत्रालायले उच्छस्थरिय समिती बनायरा कुल को निया भारादर त्वय गर्न भने समितीले 2007 भदो पांच मा भारा भडाय। तरा समिथीले बढ़ायको भारा नतिने अरान शिवा प्रदायकले अजरी छाड़ेका छाइनान. अबको छमाईना पची भुमिगत गरियेका बिदुतियो तार बाटे बिदुत शेवा संचारान मा होने छा. कार्फनुका धेरे जशो पोल हटाइने छान. यस पची इंटरे शेवा प्रदायक संचा को पोल भारा को विबाद सोतास्चमापत होने छा. प्रादे करण का अनुसार बिदुत को तार भुमिगत करदाने फाइबर डक्ट राख्ये कारे इंटरे शेवा प्रदायकले सजीले शेवाली नसक्रे छन. तर अईली देखिने त्यारी सईट समनोय न गरे पोल हटाय पसी इंटरे शेवा प्रदायकले शेवा प्रदायकले फाली छा. यसरी फाली एका प्लास्टिक का सामानली फोहर मात्र बड़ायरायको छाईना नदीर महासागरनी दुसीद भईरायका छन. प्लास्टिक का सामागरी सर्दैनन नस्टगरनका लागित जलाउनु पर्ष, जलाउन दा वायु प्रदूस्टन होन्छ. वाताबरेनी दृष्टिरी हानिकारक भयकेले भारतली एकपटक प्रयोगरी फालीनी प्लास्टिक का सामागरी कोद पादन विक्री बितरन रप्रयोगमा आजदेखी रोक लगायको छा. भारतली थर्मकोल फ्लेट, मिठाएको बक्समा रैपिंग अने फ्लिम, चकलेट का खोल, निमंत्रणा काल, कब, चस्मा, काचा, चम्चा, इस्ट्रो, चकु, ट्रे, प्लास्टिक को जण्डा र आइस्टिक को पादन र प्रयोगमा प्रतिबंद लगायको हो. प्लास्टिक का जोला पनी प्रदुषण का कारण हुन, तर अहिले प्रतिबंद लगायका बस्तुको सुची मा जोला छाईनन। सरकाले तिनीहरूलाई पुन प्रयोगमा मिलने गरी मोटाई बढ़ावन भनेको छा. खाद्या उत्पादन का लागी प्रयोग gloss का प्लास्टिक का पैकेजिंग लाए पनी प्रतिबंद लगायको छाईन, तर उत्पादा खरुली इसलाई पुन प्रयोग gloss भनेर सुनिस्चित गणु परने छा. एकल प्रयोग हुनी प्लास्टिका सामगरी उत्पादन र प्रयोगण नपाउने निडएक कारण्येन का लागी राष्ट्रिय र प्रदेश इस्तर्मा प्रदुशन नियेंद्र निकायलाई सतर्क गराईयेको छा। नियेम उल्लंगन गर्णे माती जरिवाना का साथे जेल सजाये समा हुने भारतिय संचार माध्यमले जनाय का छन। प्रतिवंदित बस्तु प्रयोग गर्णे लाई 500-2,000 रुपईया समा जरिवाना हुने छ। अधोगी की स्तर्मा उत्पादन, पैठारी, भन्दारन, रबिक्री गणिलाई वातवर्ण सम्रक्षण अईन बमोजिम 20,000 देखी, 1,000,000 रुपईया समजरिवाना वा पाच बर्ष समजेल वा दुबे सजाये हुने छ। प्रतिवन्दित एकल प्रयोगुने प्लास्टिक का बस्तु को बिकल पखोजन उद्धो घरुलाई सरकाली सयोग गर्ने भनियेको छ। बिस्सु ब्यापी रुपमे प्लास्टिक का सामगरी को सानु अंक्ष मातरी पुन प्रयोग मा आउने गरेको छ। अधिकांग सब बस्तु एक प्रचक प्रयोगरी रा फालीन छ। जसका कारण वातावर्ण प्रदुषित भई रहेको छ। सन्द्धुएचार पचास समा बिस्सु मा प्लास्टिक को फोहर करीब 12 अर्ब ट्रन हुनी अनुमान समिकत राष्ट संको छ। अस्ट्रोलिया को मिन्डेईरू फाउंडेशन को हाले को रिपोर्ट अनुसार अमेरिकार चीन पचिव भारत बिस्सो को तेस्त्रोठ विलो प्लास्टिक का फोहरुत पादक देशो। कारेन वेन चुनावती पुन भायपनी प्रदुशन को प्रमुख स्रोत मान्यका र एक पत्र को प्रयोग गरीर फाले प्लास्टिक का सामागरिमा प्रतिवंदको भारत मां धिरेली स्वागत करेका शन। अंतर राष्ट्रिय ब्यूरू गालेक्सी फोके हमें गालेक्सी न्यूज आओर को अंते मासों जाद जादे हेडलाइन्स राजनिती मा फेरी साना दोल को बीग बीगी बढ़ने संकेत एकी करोण को द्वी बर्सन नौपुग दे जोसपाद दोस्टूपटक फूड को संगार मा देजार चोहत्तर को चुनाबले जुटाएं का दौल पनी धमाधम विभाजें सिडियोर नैदीस पाटे घुस्खाने माहलेखा का कर्मचारी को बीवरण सार्वजिने गर्न सामसुदर को माग भंचन माहलेखा परिक्षेक को बिक्तिमा समसदले ने चानबीन गर्नु पर साओ पासुपत चैत्र को पार्किंग ठेका माँ चॉलखिल कुश्मा चैतर लाख बुजायर साथ करूड उठावने दाव प्राधिकरनडे भारत लाए बिजुली बेचर एक महीना मां कमायो पौने दुई अर्भा भारती उर्जाय एक्सेंज मार्केट मां 17 करूड 82 लाख यूनिट बिक्री अजलाई गैलक्सी न्यूज आवर सक्यो नमस्ते यूज इस गैलक्सी न्यूज आव लाई